हे गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी SELF CARE ROUTINE जो बहुत ज़्यादा सिंपल है, आप लोग भी इजीली फॉलो कर सकते हो। मेरे SELF CARE MOTIVATION ROUTINE में हाइड्रेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दो से तीन लीटर पानी मैं रोज़ याद से पीती हूँ कि बॉडी अगर हाइड्रेट नहीं रहेगा तो SKINCARE में चाहे आप कुछ भी लगा लो, महंगा से महंगा, आपका कुछ भी वर्क नहीं करेगा और रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो हाइड्रेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो पानी ज़रूर पिया करें। नेक्स्ट है डीप फेस क्लीनिंग, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है SKINCARE में। मैं कोशिश करती हूँ दिन में एक बार टोमेटो से अपने फेस को क्लीन करना। रिड्यूस करता है एक्सेस ऑयल को, रिमूव करता है डेड स्किन को, प्रिवेंट एक्ने को भी रिड्यूस करता है, स्किन को ब्राइट करता है, डिले करता है एंटी एजिंग को, टाइट करता है, पोर्स को डीपली क्लीन करता है एंड आपके स्किन में जो भी टैन है उसको भी रिमूव करता है। पाँच मिनट का SKINCARE में इतना ज़्यादा बेनिफिट मिलता है और मैं नेचुरल प्रोसेस से SKINCARE करना ज़्यादा पसंद करती हूँ क्योंकि इसका बेनिफिट मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा मिलता है। तो आप लोग भी इसको रूटीन में ऐड करना और पाँच मिनट से ज़्यादा मत रखना। मेरे लिए SELF CARE में वो सारे चीज़ करना पसंद है जो बजट फ्रेंडली हो एंड जल्दी से रिजल्ट दे। उनमें से एक है स्टीमिंग। स्टीमिंग करना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है एंड बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील करते हूँ। और स्टीमिंग मैं अभी से नहीं कर रही हूँ, क्लास नाइन से कर रही हूँ क्योंकि बचपन से ही एक्ने होता है मुझे। तो एक्ने के लिए स्टीमिंग करना बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। स्किन को डीपली क्लीन करता है, जितना सारा डेड सेल रहता है, गंदगी रहता है, ऑयल रहता है, सब रिमूव हो जाता है। एक्ने के साथ फाइट करता है, ब्लड सर्कुलेशन को बहुत अच्छे से हाई करता है, स्किन ना बहुत ज़्यादा स्मूथ फील करता है। स्किन में स्टीमिंग करने से अंदर से एक अच्छे से नेचुरल ग्लो आता है एंड स्टीमिंग करने के बाद आप कुछ भी अप्लाई करते हो डीपली स्किन में पेनिट्रेट होता है। सो ये छोटा सा स्टीमिंग का सेक्शन दस मिनट करने से आपके स्किन में बहुत ज़्यादा बेनिफिट है एंड हेल्दी एक ग्लो भी रहता है। तो आप लोग भी ट्राई कर सकते हो। Next De tan face pack. तो यहाँ पे मैं बेसन ले रही हूँ, कॉफ़ी, हनी एंड दही। ये सारे चीज़ को अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी एंड अच्छे से स्मूथ पेस्ट बना लूँगी। मैंने कॉफ़ी ये वाला यूज़ किया है एंड हनी में ये कश्मीर में गई थी तब मैं लेके आई थी। तो स्टीमिंग करने के बाद मैं De tan face pack लगा रही हूँ। इससे स्किन में जो भी मेरा टैन है वो अच्छे से रिमूव हो जाएगा क्योंकि जितने सारे चीज़ें मैंने यूज़ किया है ना, वो एक एक चीज़ टैनिंग के लिए बहुत अच्छे से वर्क करता है। दही, बेसन, हनी, कॉफ़ी, इन सारे चीज़।
रिड्यूस करता है टैनिंग को और पिगमेंटेशन को रिमूव करता है डेड स्किन को एंड आपकी स्किन का जो टेक्सचर होता है उसको बहुत अच्छे से स्मूथ करता है, हेल्प करता है टाइटिन डार्क स्पॉट ब्लेमिश जो रहता है उसको अच्छे से रिमूव करता है। आपके स्किन बहुत अच्छे से हेल्दी और ग्लो दिखता है। ओवरऑल जो स्किन का जो टोन है उसको इम्प्रूव करता है लाइटन एंड ग्लो ब्राइट करने के। तो इसको मैं 20 मिनट तक रखूँगी, उसके बाद वॉश कर लूँगी। तो मेरा पूरा ये ड्राई हो चुका है। तो अब इसको आप कॉटन पैड से भी रिमूव कर सकते हो जैसे आपको कंफर्टेबल लगे, या फिर आप इसको पानी से भी अच्छे से वॉश कर सकते हो। हल्का हाथ से पानी से अच्छे से फेस पैक को निकाल लेना है, ज़्यादा घिसना नहीं है अपने फेस को। और हमेशा क्लीन टॉवल यूज़ करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। रोज़ अपने फेस का जो टॉवल है उसको क्लीन करना डेटॉल से, क्योंकि एक्ने जो होता है ये टॉवल का बहुत बड़ा हाथ रहता है, क्योंकि डर्ट और गंदगी से हमारे एक्ने भी हो जाता है। एंड फेस देख रहे हो मेरा कितना अच्छे से क्लीन लग रहा है, जो भी मेरा हल्का सा जो भी टैन था वो रिमूव हो गया है। आपको फर्स्ट टाइम पे ही इसका रिजल्ट देखने मिलेगा। बहुत ही इफेक्टिव अमेजिंग फेस पैक है, तो ज़रूर इसको ट्राई ज़रूर करना।
सो गाइस, ये De tan face pack बहुत ही अच्छा वर्क करता है। जैसे कि इंस्टेंट मेरा स्किन में एक अच्छे से ग्लो आ गया है, जिसका बहुत ज़्यादा पुराना डी टैन है, मतलब स्किन बहुत ज़्यादा टैन हो गया है, उनके लिए बहुत ही अच्छा वर्क करेगा। एंड मेरी एक सिस्टर ने मुझे बोला था कि टीनेजर है, उसको टैन हो गया है तो फेस पैक चाहिए। तो बाबू अगर ये वीडियो आप देख रहे हो तो ये फेस पैक आप ट्राई करना। मैंने बोला था ना नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगी, तो मैंने बता दिया। ट्राई करने के बाद आप मुझे कमेंट करके बताना कि इसका रिजल्ट कैसा है। बहुत ज़्यादा अगर टैन है तो रोज़ यूज़ करो, एटलीस्ट एक महीना या फिर पंद्रह बीस दिन, उसके बाद देखो आपका टैन बहुत ज़्यादा रिमूव हो जाएगा। एंड थोड़ा बहुत है तो हफ्ते में चार दिन। और किसी किसी को मेंटेनेंस के लिए, जैसे कि मुझे मेंटेन करना होता है तो हफ्ते में दो से तीन दिन में लगा लेती हूँ। कोई साइड इफेक्ट नहीं है, नेचुरल सारी चीज़ है एंड बजट फ्रेंडली है, क्योंकि घर में ही सब कुछ मिलेगा। होम रेमेडीज़ बहुत अच्छे से वर्क करता है, क्योंकि उसको आप रेगुलरिटी के साथ फॉलो करोगे तो बहुत अच्छे से आपको रिजल्ट भी देता है। सो इसको ट्राई करने के बाद मुझे बता देना। एंड आप लोगों को मैं काश बोल सकती कि मेरी स्किन कितना ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है, बहुत ज़्यादा स्मूथ लग रहा है। तो बोलने वाली कोई बात नहीं, आप लोग खुद ट्राई करें एंड फील कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अभी मैं जा रही हूँ मॉइस्चराइजर लगाने, और फेस पैक लगाने के बाद मॉइस्चराइजर ज़रूर अप्लाई करना। एंड नेक्स्ट क्या है तो चलो देखते हैं।
मेरे लिए Self Care में हेल्दी Diet होना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। कहा जाता है ना, जैसा खाओगे वैसा दिखेगा। हमारा गट हेल्थ जितना अच्छा दिखेगा, हमारे ब्यूटी उतना ज़्यादा इन्हेंस होगा। स्किन, हेयर, ओवरऑल बॉडी बहुत ज़्यादा और अट्रैक्टिव, ग्लोइंग, हेल्दी दिखता है। आपका Diet अगर पोर होता है तो स्किन का क्वालिटी डे बाय डे बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है। जितना भी एक्सपेंसिव आप क्रीम लगा लो, Skincare कर लो, सब बेअसर है अगर आपका Diet ठीक नहीं होगा। ऑरेंज का जो पील है उसको मैं फेंकूंगी नहीं, अपने फेस पैक में इसको मैं यूज़ कर लूँगी। मैं ये सारे चीज़ अपने एक्सपीरियंस के साथ बोल रही हूँ गाइस। बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है Diet एक स्किन को अच्छा करने के लिए, क्योंकि मेरा ना पहले स्किन का क्वालिटी बहुत ही बेकार था, एकदम अच्छा नहीं था, क्योंकि पोर Diet था, मुझे गाइड करने के लिए कोई भी नहीं था और यूट्यूब के बारे में भी मुझे कुछ नहीं पता था। सो Diet कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है वो मुझे तब पता चला जब मैंने इसको अपने हेल्दी लाइफस्टाइल में जब मैंने ऐड किया, मुझे पता चला कि कौन-कौन सा फूड खाने से मेरे स्किन के लिए अच्छा होगा। धीरे-धीरे मेरा स्किन का क्वालिटी कितना ज़्यादा इम्प्रूव हुआ है। अगर मैं ये पहले से करती तो शायद मेरा स्किन अभी जैसा है इससे भी और ज़्यादा अच्छा होता। सो टाइम रहते हुए आप लोग भी ये सारे चीज़ अगर कुछ गलत कर रहे हो, पता भी नहीं है, तो ये सारे चीज़ ठीक कर लो। अपने ऊपर टाइम वेस्ट करो, अपने Self Care में ध्यान दो, क्या खा रहे हो, क्या कर रहे हो, क्योंकि ये जो टाइम है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एक बार चला जाता है तो दोबारा आता नहीं है। और skin, hair and overall body के लिए Diet खाना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सो, यही सारे चीज़ आप लोगों के साथ मुझे शेयर करना था। आई होप आप लोग समझ गए। नेक्स्ट है Body care. नहाने के बाद जब मैं अपना बॉडी लोशन लगाती हूँ तो अभी एक चीज़ नया मैंने ऐड किया है, वो है विटामिन सी सीरम। मेरा फेस बहुत ज़्यादा सुपर सेंसिटिव है तो विटामिन सी सीरम फेस में सूट नहीं करते, इसलिए मैं बॉडी लोशन में मिक्स करके लगा रही हूँ और इसका रिजल्ट अच्छा आ रहा है गाइस, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपके घर पे ऐसा कोई सीरम है जो आपको सूट नहीं कर रहा है तो उसको आप लोग वेस्टेज ना करके अपने बॉडी लोशन के साथ मिक्स करके लगा सकते हो। योगा बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है Self Care में। आज मैं आप लोगों के साथ कुछ योगा शेयर करूंगी जो कि ओनली ऑन स्किन को ग्लो करेगा, अंदर से हेयर फॉल हो रहा है, हेयर का ग्रोथ नहीं हो रहा है, ये सारे चीज़ में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। मैं अभी ऑनलाइन क्लास लेती हूँ, दो दिन हफ्ते में योगा क्लास मैंने ज्वाइन किया है और ये सारे चीज़ करने के बाद मुझे बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिला है। तो मैंने सोचा Self Care में आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँ ताकि घर पे ही आप लोग कर सकते हो, आप लोगों को अलग से कुछ जाने की ज़रूरत नहीं है।
मैं जो स्टेप दिखा रही हूँ इसका आप स्क्रीनशॉट ले लेना और धीरे धीरे करना। पहले दस काउंट करना, उसके बाद पंद्रह, उसके बाद बीस, धीरे धीरे इंक्रीज़ करना अपना काउंटिंग को। मेरे से भी पहले इतना होता नहीं था, पर धीरे धीरे मैं इम्प्रूव कर रही हूँ। अभी भी बहुत सारा चीज़ करना बाकी है, तो मैं आप लोगों के साथ धीरे धीरे और भी चीज़ें शेयर करूँगी। योगा करने से स्किन का क्वालिटी बहुत ही अच्छा होता है। एक्ने अगर है तो क्लियर स्किन के लिए योगा ज़रूर करना, बहुत अच्छे से वर्क करेगा, मतलब बहुत ही अच्छे से। अब मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि आज मैं आप लोगों के साथ ये सारी चीज़ शेयर कर पा रही हूँ, क्योंकि इसका बेनिफिट ना बहुत ही अच्छा है, तो ट्राई करना। अब सच बोलूँ तो मेरे लिए खाना खाना भी एक Self Care है। हम लोग अपने लाइफ में इतना ज़्यादा बिजी हो गया है कि हम लोगों के पास टाइम नहीं होता है या फिर बहुत ज़्यादा एक्सक्यूज़ होता है, बहुत ज़्यादा आलस भी रहता है, तो हम लोग कुकिंग नहीं करते या फिर कुछ भी बाहर से खा लेते हैं। हम लोगों को कोशिश करना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने खाने पे ध्यान देना चाहिए। मैं कोशिश करती हूँ कि हेल्दी खाना खाऊं, वो खाना खाऊं जो मेरा बॉडी को बेनिफिट दे। अच्छे से मैं अपने हाथों से खाना बनाती हूँ एंड आज मैं बना रही हूँ पालक का पुलाव, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो विटामिन ए है जो कि मेरे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। जो मैंने रेड कैप्सिकम डाला लास्ट में ताकि वो ज़्यादा सौते ना हो एंड वो विटामिन सी का बहुत ही ज़्यादा सोर्स है एंड खीरा लिया है ताकि हाइड्रेट करे। तो ये सारे चीज़, छोटी-छोटी चीज़ का मैं ध्यान रखती हूँ कि मैं क्या खा रही हूँ और मेरे स्किन में क्या-क्या चीज़ का बेनिफिट हो। तो ये सारे चीज़ का आप ध्यान रखो ताकि आपके स्किन हेल्दी एंड ग्लो रहे इंटरनली। ये सारे छोटी-छोटी चीज़ करती हूँ मैं जो मुझे अच्छा फील करवाता है एंड जो मेरे ग्रोथ के लिए भी अच्छा है। एंड आई होप आपको भी मोटिवेशन मिली होगी। बेसिक चीज़ करके भी आप अपने स्किन को, अपने लाइफस्टाइल को बहुत अच्छे से इम्प्रूव कर सकते हो एंड ज़्यादा पैसे के भी ज़रूरत नहीं होता है ये सारे चीज़ करने की। लेकिन हाँ, जो चीज़ आप फॉलो कर रहे हो वो चीज़ आपको अच्छा रिजल्ट दे एंड आप रेगुलरिटी के साथ ही सारे चीज़ को फॉलो कर सकते हो। ऐसा चीज़ आप फॉलो करो एंड आई होप कि आप लोगों को ये सारी चीज़ अच्छी लगी होगी। एंड खाना खाने के बाद मैं अपना ब्लड को प्यूरीफाई करने के लिए टॉनिक पी रही हूँ। मैंने अपने वीडियो में भी एक बार शेयर किया था, बहुत ही अच्छा होता है। और अभी मुझे थोड़ा सा एलर्जी हुआ है तो ये इसलिए मैं इसको पी रही हूँ। एंड आज का पूरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मैं आप लोगों को मिलूँगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बहुत सारा प्यार, आप लोग खुश रहिए, अच्छे रहिए, हेल्दी रहिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, बाय।